हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं Simple direction, जो कि हमने चैप्टर स्टार्ट कर रखा है direction एंड डिस्टेंस का, उसका थर्ड टाइप है Simple direction. इसकी मैं आपको एक आज बहुत अच्छी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप सेकंडों में इसका आंसर निकालेंगे। वीडियो पूरा देखना जब भी आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए, Simple direction के दो तरीके के पैटर्न बनते हैं इसमें। पहला तो ये होता है, इसमें किस तरीके का क्वेश्चन आता है, जैसे एक तो ये होगा आपसे ये पूछ लेंगे कि वो मतलब कोई व्यक्ति है, वो चल रहा है, वो अब किस दिशा में है, मतलब कोई व्यक्ति चल रहा अब किस दिशा में है, वो एक तो इस तरह का क्वेश्चन बनता है। मतलब जो जैसे कोई व्यक्ति है, मान लिया कोई मोहन है, मोहन मोहन पूर्व में चल रहा है तीस मीटर, उसके बाद वो चला फिर दाएँ मुड़ गया, वो दाएँ दाएँ मुड़ने के बाद चला बीस मीटर, फिर बाएँ मुड़ गया, बाएँ मुड़ने के बाद चला वो दस मीटर। तो वो पूछ लेंगे अब वह किस दिशा में है, अब वह किस दिशा में है, एक तो ये पूछा जाएगा। अब इसको कैसे करते हैं देखिए, मोहन है पूर्व में तीस मीटर चला, पूर्व कैसे होता है, पूर्व होता है इधर राइट साइड में। मैंने इसकी फर्स्ट वीडियो बनाई थी जिसमें direction आपको अच्छे से ऐसे समझाई थी, जिसने नहीं देखा चैनल पर जाके देख सकता है। देखिए मोहन चला पूर्व की तरफ, कितना मीटर, तीस मीटर चला दिया पूर्व में। फिर दाएँ, दाएँ क्या होता है इस तरफ, फिर दाएँ मुड़ गया, फिर चला बीस मीटर, फिर वो बाएँ मुड़ गया, अब यहाँ से बाएँ होगा दस मीटर इधर, तो वह अब किस दिशा में है, ये इस तरफ किस दिशा होती है, यहाँ पे ईस्ट, तो वो ईस्ट में है। तो इसका आंसर ये सिंपली ये आ गया। एक दूसरा इसमें पैटर्न बनता है, ये तो मैंने बताया, अब वह किस दिशा में ऐसे पूछ लेंगे। अब दूसरा क्या बनता है, शुरुआती बिंदु से किस दिशा में है, शुरुआत से मतलब शुरुआत से किस दिशा में है, स्टार्टिंग से, शुरुआत से किस दिशा में है। इंग्लिश में भी आपको लिख के बता तो स्टार्टिंग पॉइंट से किस दिशा में है, ये क्वेश्चन बनता है इसमें। अब मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, जैसे सोहन है, पूर्व वो चला उसमें उत्तर में चला, वो उत्तर यानी नॉर्थ में, कितना मीटर चला, दस मीटर। उसके बाद बीस मीटर साउथ में चला, फिर उसके बाद 10 मीटर दाएँ मुड़ गया। ऐसे मिक्स भी आ सकते हैं क्वेश्चन। देखिए, वो पहले चला 10 मीटर नॉर्थ में, नॉर्थ होता है ऊपर, 10 मीटर चला, फिर 20 मीटर चला साउथ में, साउथ नीचे तो 20 मीटर, मीटर यहाँ पे चला ये, यहाँ पे आ गया साउथ में वो। फिर 10 मीटर दाएँ मुड़ गया, दाएँ होता है इस तरफ, 10 मीटर ये दाएँ चल गया, 10 ये 10 ये 20 ये चल गया, 10 मीटर फिर दाएँ मुड़ गया। फिर वो पूछा शुरुआती बिंदु से किस दिशा में, यहाँ से किस दिशा में होगा वो, तो वो होगा वेस्ट में, क्योंकि ये ऐसे direction बनती है ना, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो वो है वेस्ट में। ये सिंपली इसका आंसर है। मैंने एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन लिया है, देखिए इसको सोल्व करते हैं तो समझ में आ जाएगा कैसा क्वेश्चन इसमें आता है। मनोज ने पूर्व की ओर 30 मीटर की दूरी तय की, दाएँ मुड़कर 40 मीटर की दूरी तय की, फिर वह बाएँ मुड़कर 30 मीटर चला, अब वह किस दिशा में है? यह है पहले पैटर्न पे क्वेश्चन। अब किस दिशा में है, ये पहला पैटर्न है, दूसरे का भी बताऊँगा, पहले पहले का देखिए। मनोज 30 मीटर पूर्व में चला, पूर्व होता है इस तरफ, 30 मीटर चला, फिर वह बाएँ मुड़ गया, बाएँ होता है इस तरफ, बाएँ नहीं दाएँ मुड़ गया, वो 30 मीटर चला फिर दाएँ मुड़ गया, दाएँ मुड़ने के बाद वो यहाँ पे आ गया, फिर चला वो 40 मीटर, फिर वह बाएँ मुड़कर 30 मीटर चला, यहाँ से बाएँ होता है इस तरफ, वो चला 30 मीटर, तो वह अब वह किस दिशा में होगा? इन्होंने ये नहीं पूछा स्टार्टिंग पॉइंट से किस दिशा में होगा, अब किस दिशा में है, तो ईस्ट में ही है वो अब भी। मैं इसका एक, एक और आपको एग्जांपल लेके क्वेश्चन लेके दिखाता हूँ, प्रीवियस ईयर में ही आया जो, उसमें आप अच्छे से दूसरा ये वाला शुरुआती बिंदु से किस दिशा में है वो भी आप समझ जाएँगे। देखिए देखिए ये मैंने एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन लिया है, इसको पढ़िए। अपने घर से लोकेश उत्तर में 15 किलोमीटर गया, फिर उन्होंने पश्चिम की ओर चला, 10 किलोमीटर की दूरी तय की, फिर दक्षिण की ओर मुड़ गया, 5 किलोमीटर चला, अंत में पूर्व की ओर मुड़ते हुए 10 किलोमीटर की दूरी तय की। वह अपने घर से, अपने घर से किस दिशा में है? ये मैंने बताया था ना कि शुरुआत से पूछ लेंगे, स्टार्टिंग पॉइंट से पूछ लेंगे अपने घर से, ये तो था। अब वह किस दिशा में चल रहा है, मतलब जैसे कोई चल रहा है, यहाँ से गया फिर यहाँ से मुड़ गया, तो ये हो गया यहाँ पे साउथ, तो साउथ में आ गया वो। पर वह अब स्टार्टिंग पॉइंट से, मतलब शुरुआती अपना घर उसका यहाँ था, यहाँ से चला तो फिर कहाँ होगा, ये पूछा गया इसमें, इसको समझिए। अपने घर से लोकेश उत्तर में चला, उत्तर में चला ये 15 किलोमीटर चला रोकवेश। फिर उन्होंने पश्चिम की ओर चला, दस किलोमीटर की दूरी तय की। पश्चिम यहाँ से होता है, पश्चिम बोलते हैं वेस्ट को, यहाँ से वेस्ट में चला वो, दस किलोमीटर की दूरी तय की। फिर उसके बाद क्या वो लगा, फिर दक्षिण की ओर मुड़ गया, पाँच किलोमीटर चला। दक्षिण ये बताता हूँ यहाँ पे, नॉर्थ साउथ वेस्ट हो गया। तो देखिए अब वो यहाँ से उसने क्या बोला, फिर दक्षिण की ओर मुड़ गया, पाँच किलोमीटर चला। यहाँ से दक्षिण की होता है नीचे, मतलब यहाँ से दक्षिण पाँच किलोमीटर चला। अंत में वह पूर्व की ओर मुड़ते हुए दस किलोमीटर चला। पूर्व इस तरफ होता है यहाँ पे ईस्ट, तो पूर्व की ओर चला दस किलोमीटर तय करी। फिर अपने घर से किस दिशा में, घर उसका यहाँ पे है, तो घर से किस दिशा में, घर से ऐसे यहाँ जाके तो यहाँ वो नॉर्थ में जा रहा है, तो घर से किस दिशा में, नॉर्थ में आ गया वो। अगर पूछा जाता अब वह किस दिशा में चल रहा है, तो इस दिशा में चल रहा हो यहाँ पे, तो ईस्ट में होता। अब पूछ लिया उसने अपने घर से, तो यहाँ पे आ गया। इसमें यही आपको एक एग्जांपल यही बताता हूँ अच्छे से। जैसे कोई व्यक्ति है, यहाँ से गया हो, यहाँ पे गया, मान लिया पंद्रह किलोमीटर गया, फिर यहाँ पे गया पाँच किलोमीटर, फिर उसने यहाँ पे मुड़ गया वो, मुड़ने के बाद फिर यहाँ पे चला गया वो पाँच और पाँच। अब वह पूछ लिया कि वह अब किस दिशा में चल रहा है। अगर ये पूछ लिया तो यहाँ पे ऊपर नॉर्थ में जा रहा है तो नॉर्थ होगा। मतलब वो पूछ लिया अब किस दिशा में चल रहा है, अब किस दिशा में चल रहा है, चल रहा है ऐसा पूछेंगे तो जहां जिस दिशा में चल रहा है वही आंसर होगा, नॉर्थ आ जाएगा। और वो ये पूछ लिया अपने घर से या स्टार्टिंग पॉइंट से या प्रारंभिक बिंदु से पूछ लिया, तो आपको ये देखना है कि ऐसे यहाँ पे आ गया तो इस लाइन में टच हो रहा है जी, यहाँ से स्टार्टिंग, तो ये इधर जा रही है यहाँ पे ईस्ट में, तो आपको ईस्ट आंसर देना है। और ये पूछ लिया आप किस दिशा में चल रहा है तो नॉर्थ। बस ये डिफरेंस है, बाकी इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। ये मैंने आपको अच्छे से इसमें से समझाई दी है कैसे होते हैं। और अगर आपको कोई डाउट नहीं होगा, वीडियो पूरा देखना बस। और इसके पहले मैंने तीन वीडियो करवाई है, वो भी देख लेना, आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट वीडियोस पे आएगी बहुत जल्दी, आप सबको देखिए, अच्छे से पढ़ाई करिए। कोई डाउट हो कमेंट्स में पूछ लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much, all the very best.